हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ सरसों की मसाले वाली भुनी हुई मसालेदार Bhindi aloo ki sabji. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। एक बार जब आप इस तरीके से Bhindi aloo ki sabji बना लेंगे तो यकीन मानिए आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो वीडियो के एंड तक देखिएगा, आज की रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो Bhindi aloo ki sabji बनाने के लिए यहाँ पर हमने आधा केजी भिंडी ले लिए हैं। भिंडी को अच्छे से धुल के इसे हमने साफ कपड़े से पोंछ लिया है ताकि इसमें बिल्कुल ही पानी ना रहे। अब भिंडी को हमें इस तरह से कट कर लेना है। तो इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में भिंडी को हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे भिंडी को हमने इस तरह से कट कर लिए हैं। अब क्योंकि हम भिंडी आलू की सब्जी बना रहे हैं तो यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज की आलू को भी छील के इस तरह से अच्छे से धुल लिया है। अब इसे भी हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। तो इस तरह से आलू को हम लंबाई में कट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हमने सारे आलू को कट कर लिए हैं। तो चलिए यहाँ पर सब्जियों को हमने कट कर लिए हैं। तो अभी इसे हम थोड़ा देर के लिए साइड रखेंगे जब तक हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक मिक्सिंग जार लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच बड़े सरसों के दाने। अब क्योंकि हम सरसों के मसाले वाले सब्जी बना रहे हैं तो यहाँ पर हमने एक चम्मच बड़े सरसों के दाने ले लिए हैं। साथ ही इसमें हम छह से सात लहसुन कलियाँ ऐड कर देंगे और एक मीडियम साइज की रफली चॉप की ही प्याज ऐड कर देंगे। एक इसमें हम टमाटर ऐड कर देंगे, इसे भी हमने इस तरह से रफली चॉप कर ली है। साथ ही इसमें हम आठ से दस काली मिर्च ऐड कर देंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें हम साबुत जीरा ऐड करेंगे। अब इसमें हम ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड कर देंगे और इसे हम फाइन पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मसालों को हमने इस तरह से फाइन पीस ली है। तो चलिए अब इसमें हम बाकी के मसाले ऐड कर देंगे। तो इसमें हम ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें हम धनिया पाउडर ऐड कर देंगे और सभी मसाले को ना इसमें अच्छे से मिला लेंगे। तो चलिए यहाँ पर जो मसाले हैं ना रेडी हो चुका है। तो चलिए अभी इसे हम साइड रख देंगे। अब चलते हैं गैस के पास। तो गैस के ऊपर इस तरह से हमने एक कढ़ाई रखा है और इसमें हम एक चम्मच तेल ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ पर सरसों तेल ले रही हूँ, आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं ले सकते हैं। वैसे ये सरसों तेल में सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। जब तेल यहाँ पर अच्छे से गर्म हो जाएगा ना तब इसमें हम ये आलू ऐड कर देंगे और आलू को हमें यहाँ पर अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आलू को हमने बहुत ही बढ़िया से फ्राई कर ली है, इसमें बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है। तो चलिए अब हम आलू को निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हमने आलू को निकाल लिए हैं। अब ये जो बाकी का बचा हुआ तेल है ना इसी में हम भिंडी ऐड कर देंगे और भिंडी को भी हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि भिंडी में भी हल्का सा कलर आ जाए और इसकी जो चिपचिपाहट होती है ना वो ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भिंडी को हमने दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर ली है और इसमें हल्का सा कलर भी आ गया है। तो चलिए अब भिंडी को भी हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आलू और भिंडी दोनों अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो चलिए अभी इसे हम साइड रख देंगे और इसके लिए हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो सेम कढ़ाई में दो चम्मच तेल और ऐड करेंगे और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा ना तब इसमें हम ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच मेथी के दाने। और जब मेथी के दाने इसमें अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब इसमें हम ये पिसा हुआ मसाला ऐड कर देंगे। तो मसाला को डालते टाइम गैस का फ्लेम आपको धीमा कर देना है क्योंकि इसके बहुत सारे छींटे उठते हैं। और जार में थोड़ा सा मसाला लगा हुआ था तो इसमें हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसी मसाले में ऐड कर देंगे। और मसाले को हमें चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। इस सब्जी को बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है।
एक बार जब आप इस तरह से Bhindi ki sabji बना लेंगे ना तो यकीन मानिए आप इस सब्जी को बार बार बनाना पसंद करेंगे। ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप चाहे तो इस मसाले को ना इस तरह से ढक के भी भून सकते हैं, क्योंकि इसके बहुत सारे छींटे उठते हैं। तो इस तरह से आप बीच बीच में चलाते रहिएगा और इस तरह से आप ढक के भून लीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मसालों को हमने चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लिए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाले का जो तेल है ना वो अच्छे से सेपरेट हो गया है। तो यहाँ पर चलिए मसाले अच्छे से भून चुका है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसमें ये फ्राई किया हुआ भिंडी और आलू ऐड कर देंगे और साथ ही में इसमें हम आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर देंगे। तो नमक यहाँ पर आप अपने टेस्ट को अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा और सभी चीज़ों को मसालों के साथ अच्छे से एक बार मिला लेंगे। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दूँ, अगर आज की रेसिपी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भिंडी और आलू को हमने मसालों के साथ अच्छे से मिला लिया है। तो अब हम क्या करेंगे ना, इसमें हम आधा कप गर्म पानी ऐड कर देंगे और पानी डालने के बाद एक बार और इसे अच्छे से मिला लेंगे। और इसे अच्छे से मिलाने के बाद अब हम क्या करेंगे ना, इसे हम ढक देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे छः से सात मिनट के लिए पकाएंगे, या फिर इसे तब तक पकाना है जब तक जो आलू है ना इसमें अच्छे से गल नहीं जाता। तो यहाँ पर देखिए इसे पकाते हुए छः से सात मिनट हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें का जो पानी है ना अच्छे से ड्राई हो गया है, क्योंकि ये जो आलू Bhindi ki sabji है ना ये भुनी हुई मसालेदार सब्जी बनती है, इसमें ग्रेवी नहीं होती है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे ना, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इस भुनी हुई मसालेदार आलू Bhindi ki sabji को आप रोटी, चावल, पूरी पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो इस सरसों की मसाले वाली भुनी हुई मसालेदार Bhindi aloo ki sabji को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, ये आपको और आपके फैमिली को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और आज की Bhindi aloo ki sabji आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आज की Bhindi aloo ki sabji की recipe आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.